जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म की, एनसीसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म जो आपके एनसीसी के बी और सी CERTIFICATE EXAM के अंदर पूछी जाती हैं। और हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे 50 मोस्ट IMPORTANT NCC की फुल फॉर्म जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछी जाती है। ठीक है, तो अगर आप इस कंप्लीट वीडियो को भी देख लेते हैं तो आपको फुल फॉर्म से रिलेटेड बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं होगी। और मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इसकी पीडीएफ भी कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। और आज की क्लास की जो सबसे पहली फुल फॉर्म है वो है यहाँ पे एमएमजी, कि एमएमजी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो एमएमजी की फुल फॉर्म होती है medium machine gun. Very important, आपको ध्यान रखना है कि एमएमजी की क्या फुल फॉर्म होती है। तो एमएमजी की फुल फॉर्म होती है मीडियम मशीन गन। यहाँ पे नंबर दो पे है, आपसे पूछ लिया जाएगा कि एमपीआई की फुल फॉर्म बताओ। तो एमपीआई की फुल फॉर्म होती है मीन पॉइंट ऑफ इंपैक्ट। मैं आपको समझा भी देता हूँ, ये वेपन ट्रेनिंग के अंदर होता है, जिस टाइम पे हम बुलेट चलाते हैं, मान लो फाइव बुलेट्स हमने चलाई, टारगेट को जाके हिट किया, आपको पता है वो बिल्कुल एक ही जगह पे तो नहीं लगने वाली, लेकिन फिर भी एक पॉइंट ऐसा होता है जहां पर हम कह सकते हैं कि उन फाइव की फाइव बुलेट्स का असर हुआ है। उसी पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, मीन पॉइंट ऑफ इंपैक्ट बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, मीन पॉइंट ऑफ इंपैक्ट बोल देते हैं। पॉइंट नंबर थ्री, यहाँ पे हमसे पूछा है कि एलएमजी की फुल फॉर्म बताओ। तो एलएमजी आपको पता है कि एलएमजी की फुल फॉर्म होती है light machine gun. Very important question है, आपको पता होना चाहिए। एलएमजी की फुल फॉर्म यहाँ पे है लाइट मशीन गन। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि एलएमजी की मैगजीन कैपेसिटी कितनी होती है, यानी कि मैगजीन के अंदर कितनी बुलेट्स आ सकती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, यानी कि इंसास की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई है भाई। इंसास आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट हथियार है। ठीक है, इंसास की फुल फॉर्म क्या होती है, तो इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, या आप ये भी बोल सकते हैं Indian Indian new small arm system. ठीक है, एक बार एग्जाम में ये भी पूछा गया था कि इंसास जो राइफल होती है वो कौन से देश द्वारा बनाई गई है, तो आपको इसके नाम से पता चल रहा है कि ये इंडियन वेपन है, तो इसका मतलब ये भारत देश द्वारा बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखो भाई, नेक्स्ट यहाँ पे क्या है कि आपसे पूछी जाएगी कि एसएलआर की फुल फॉर्म बताओ। तो एसएलआर की फुल फॉर्म होती है सेल्फ लोडिंग राइफल। ये जितनी भी फुल फॉर्म हम कर रहे हैं ये वेरी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है और आपको एग्जाम में एज it is देखने को मिलेंगी, तो आपको वीडियो को कंप्लीटली देखना है और पीडीएफ के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो एसएलआर की फुल फॉर्म होती है सेल्फ लोडिंग राइफल। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि सेल्फ लोडिंग राइफल जो होती है उसकी मैगजीन कैपेसिटी कितनी होती है, यानी कि मैगजीन क्षमता कितनी होती है। नेक्स्ट यहाँ पे है नंबर सिक्स, यानी कि आरएल की फुल फॉर्म बताओ। तो आरएल की फुल फॉर्म होती है रॉकेट लॉन्चर। क्या फुल फॉर्म होती है आरएल की? Rocket launcher. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा N R A I. N R A I आपको दे दिया जाएगा, बताओ इसकी फुल फॉर्म बताओ। तो एन आर ए आई की फुल फॉर्म है national rifle association of India. Very important, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। N R A I national rifle association of India.
नेक्स्ट है यहाँ पे S M G S M G की फुल फॉर्म होती है Sten sub machine gun Sten sub machine gun S M G की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है ए के फोर्टी सेवन बहुत ही फेमस हथियार है, आप सभी ने सुना होगा। तो अवै तो मैं कलाशनिकोवा फोर्टी सेवन इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो आप अपने हिसाब से देख लेना, लेकिन ये जो सामने लिखा है ये इसका पूरा नाम होता है ए के फोर्टी सेवन का। नंबर टेन पे यहाँ पे है M G NREGA. M G stand for Mahatma Gandhi, NREGA stand for National Rural Employment Guarantee Act, यानी कि रूरल एरियाज के अंदर जो रोजगार देने का गारंटी का जो अधिनियम है उसे ही एम जी नरेगा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर नंबर इलेवन के ऊपर क्या है, नंबर इलेवन पे है यहाँ पे एस जी एस वाई, इसकी फुल फॉर्म होती है स्वर्ण ज्योति ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण ज्योति ग्राम स्वरोजगार योजना। J G S Y Jawahar Gram Samriddhi Yojana, P M G S Y Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, I A Y Indira Awas Yojana. Very important, ये सारी की सारी क्या है, गवर्नमेंट की स्कीम है और जो भी नई स्कीम आती है गवर्नमेंट की उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, being a citizen of India भी और बीइंग ए एनसीसी कैडेट भी। N S V S National Service Volunteer Scheme, National Service Volunteer Scheme, very important. Number sixteen के ऊपर के सार्क की फुल फॉर्म बताओ, तो सार्क की फुल फॉर्म होती है South Asian Association for Regional Cooperation, South Asian Association for Regional Cooperation. आपको ये बताना है कि सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है और सार्क में टोटल कितनी कंट्रीज हैं, यानी कि कितने देश हैं सार्क के अंदर, ये भी आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के ऊपर पूछा जाएगा आपसे, यूनिसेफ की फुल फॉर्म बताओ, तो United Nations International Children's Emergency Fund. आपको अब ये बताना है कि यूनिसेफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपको वैसे भी पता होनी चाहिए, और अगर आप आगे जाके डिफेंस के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वहाँ पे भी आपसे जो ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं इनके बारे में आपसे पूछा जाएगा। एनजीओ की अगर हम बात करते हैं तो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं एनजीओ, वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एनसीसी के एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा एलटीटीई, एलटीटीई की फुल फॉर्म होती है Liberation of Tamil Tigers Eelam, ठीक है। बीस नंबर पे है H I V, very very important है भाई। एच I V और एड्स की फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछी जाती है। एड्स डे कब मनाया जाता है, तो एक दिसंबर को एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है, आप सभी को पता होगा। और एच I we की फुल फॉर्म होती है यहाँ पे human immuno deficiency virus. H I V की क्या फुल फॉर्म होती है, human immuno deficiency virus. Next is NACO, N A C O, National AIDS Control, National AIDS Control Organisation, National AIDS Control Organisation.
नंबर ट्वेंटी टू के ऊपर है एसटीडी की फुल फॉर्म बताओ। तो एसटीडी की फुल फॉर्म होती है sexually transmitted disease. Sexually transmitted disease, AIDS भी एक क्या होती है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती है। IPKF Indian peace keeping force, ठीक है, जिस तरीके से यूएन पीस कीपिंग फोर्स होती है, इसी तरीके से आईपीकेएफ का मतलब होता है Indian peace keeping force. Next is UNO. UNO आपको पता है United Nations Organisation, United Nations Organisation होता है UNO, United Nation Organisations, very important. Next is WHO, World Health Organization. WHO की स्थापना कब हुई थी और WHO के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और जो भी इन सभी क्वेश्चंस के, जो मैं सभी क्वेश्चन बता रहा हूँ, इन सभी क्वेश्चन के सही जवाब देगा, ठीक है, उनके कमेंट को पिन किया जाएगा, उनके कमेंट को हर्ट दिया जाएगा, ठीक है, और अलग से उस चीज़ को मेंशन किया जाएगा। और अगर ये सारी चीज़ें आप एक ही कमेंट में डालते हैं तो उससे बढ़िया चीज़ कुछ भी नहीं हो सकती है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे, नेक्स्ट है कि हमको बिंगो की फुल फॉर्म बतानी है। तो बिंगो ये एक तरीके से एनजीओ तो इसके अंदर है ही और आगे है बीआई। तो बीआई का मतलब यहाँ पे है बिजनेस ओरिएंटेड और एनजीओ का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, बिजनेस ओरिएंटेड इंटरनेशनल। बीआई मतलब बिजनेस ओरिएंटेड इंटरनेशनल, एनजीओ मतलब नेक्स्ट वही हमारा नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो होता है। नेक्स्ट यहाँ पे एसटीआई, एसटीआई की फुल फॉर्म है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंटेक्शन। जैसे एसटीडी का डिजीज था, यहाँ पे आई से क्या हो गया, इंटेक्शन हो गया भाई। नेक्स्ट देखो, मैंने पूछा था कि एड्स की फुल फॉर्म आपसे पूछी जाएगी जरूर से जरूर। ये देखो acquired immunodeficiency syndrome, very important है भाई, आप इसको अच्छे से याद कर लेना क्योंकि ये आपके एग्जाम में आ सकती है, पूरे पूरे चांस है। और एड्स दिवस कब मनाया जाता है, तो एक दिसंबर को मनाया जाता है। मैं कोशिश करूंगा एक ऐसी वीडियो लाऊं जिसमें मैं इंपॉर्टेंट डेज भी बताऊं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं बार बार। नेक्स्ट यहाँ पे twenty nine R V C, R V C की फुल फॉर्म है remount and veterinary corps. Different different types के कोर होते हैं, जिस तरीके से हमारा कोर है नेशनल कैडेट कोर, इसी तरीके से आर वी एंड सी का मतलब remount and veterinary corps. A M C होता है आर्मी मेडिकल कोर, ठीक है। ए एस सी का मतलब होता है army service corps, medical corps जो मेडिकल सप्लाई करते हैं। रिमाउंट एंड वेटनरी कोर हमारा होता है जो आपने देखा होगा नॉर्मली जो घोड़ों के ऊपर सैनिक होते हैं या फिर एनसीसी में भी जो कैडेट होते हैं, ठीक है, जो घुड़सवारी करते हैं एक तरीके से, उसे हम वो रिमाउंट एंड वेटनरी कोर के अंदर आते हैं। एनसीसी नेशनल कैडेट कोर आप सभी को पता है, we are the part of that organisation. Next is AOC, AOC यहाँ पे आर्मी ऑर्डिनेंस कोर, ठीक है। APS army postal services, MFS military form services, S यहाँ पे नेक्स्ट हमारा एसआईएम, जो हम सिम यूज करते हैं उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल।
सिम की फुल फॉर्म क्या होती है? Subscriber identification module. DNA की फुल फॉर्म क्या होती है? डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। और आरएनए की राइबो न्यूक्लिक एसिड, डीएनए की deoxyribo nucleic acid. Important full form है, पता होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है कि न्यूज, न्यूज की फुल फॉर्म है new enlightenment wisdom and service, ठीक है। ये न्यूज की तो डिफरेंट डिफरेंट फुल फॉर्म होती हैं, आप ये भी याद रख सकते हैं, new enlightenment wisdom and services. कई न्यूज़ का मतलब बताते हैं कि एक तरीके से न्यूज़ होती है जो चारों तरफ से आए, यानी कि नॉर्थ ईस्ट वेस्ट और साउथ की जो जानकारी होती है उसे हम न्यूज़ बोलते हैं। Different types of full forms होती हैं न्यूज़ की, आप कोई भी इनमें से याद रख सकते हैं। एनडीटीवी की फुल फॉर्म होती है न्यू दिल्ली टेलीविजन। एनडीटीवी की फुल फॉर्म क्या है भाई? New Delhi television. Next यहाँ पे क्या है? थ्री जी। थ्री जी की फुल फॉर्म होगी यहाँ पे third generation of wireless mobile. जिस तरीके से टू जी होता है तो second generation of wireless mobile, three D three G हो गया भाई third generation of wireless mobile, four G हो जाएगा fourth generation of wireless mobile, five G हो जाएगा फिफ्थ जनरेशन, ठीक है। फोर जी आ गया यहाँ पे fourth generation of mobile network, ठीक है। Mobile network, PDF portable document format, format नहीं आएगा ये फॉर्मेट आएगा, ठीक है, फॉर्मेट, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, यानी कि ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको पोर्ट किया जा सकता है। पोर्ट मतलब आसानी से ले जाना कहीं पे, पोर्टेबल। जिस तरीके से पहले जो कंप्यूटर होते थे वो इतने पोर्टेबल नहीं होते थे। पोर्टेबल मतलब जिस चीज़ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सके उसे हम इजीली पोर्टेबल बोलते हैं। जैसे लैपटॉप इजीली पोर्टेबल है, लैपटॉप से भी ज़्यादा मोबाइल इजीली पोर्टेबल है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है वाईफाई। वाईफाई की फुल फॉर्म होती है वायरलेस फिडेलिटी। अब आपको पता लगा होगा कि वाईफाई जो हम यूज करते हैं उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो उसकी फुल फॉर्म होती है वायरलेस फिडेलिटी। हाँ, वीडियो खत्म होने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसकी जो पीडीएफ है वो आपको Telegram चैनल के ऊपर मिल जाएगी। Telegram पे मैं आज ही डाल दूंगा इसको। Telegram चैनल का नाम है प्राउड ग्रुप ऑफ एनसीसी, और वैसे भी आप वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा और कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा वहां पे Telegram चैनल का लिंक, वहां से जाके आप Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर 44 पे है एटीएम। एटीएम की फुल फॉर्म होती है automated teller machine, automated teller machine. AIM, AIM का होता है एओएल इंस्टेंट मैसेंजर, ठीक है। ये डिफेंस से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है। नेक्स्ट 46 पे है यहाँ पे पैन, पैन कार्ड नहीं बनता जो हमारा, उसकी फुल फॉर्म होती है परमानेंट अकाउंट नंबर। क्या फुल फॉर्म होती है? Permanent account number. 47 पे है यहाँ पे बास, बी ए डबल एस, इसकी फुल फॉर्म होती है backup avionics system software, backup avionics system software. W W W की फुल फॉर्म होती है world wide web. Tim Berners Lee द्वारा वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया गया था। एबीएम क्या होता है? Anti ballistic missile. ABM की क्या फुल फॉर्म होती है? Anti ballistic missile. अगर आप में से किसी को पता है कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है, इसको हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, तो आप प्लीज एक्सप्लेन करें कमेंट बॉक्स में कि क्या होती है एंटी बैलिस्टिक मिसाइल। नेक्स्ट यहाँ पे है A H Q. A H Q की फुल फॉर्म होती है आर्मी हेडक्वार्टर। तो ये आज हमने डिस्कस किए मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 फुल फॉर्म जो आपके एनसीसी एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। इस वीडियो को दो से तीन बार आप देखें, आपको ये अच्छे से याद हो जाएंगी और फिर आप अपने एग्जाम के अंदर बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो इसी तरह की और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat। Thank you very much.